हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि JPSC के मामले के लिए खासकर झारखंड के जो निवासी हैं और अदर राज्यों की भी जो JPSC की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। और क्या अच्छी खबर है, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो क्या है, छठी JPSC के रिजल्ट की मांग की गई है सीएम। तो मुख्यमंत्री से मिले JPSC अभ्यर्थी। तो JPSC छात्रों का प्रतिनिधिमंडल रविवार को हेमंत, सीएम हेमंत सोरेन से मिला। उन्हें छठी JPSC के संदर्भ में ज्ञापन सौंपा और तमाम विसंगतियों में की ओर ध्यान आकृष्ट कराया। उमेश प्रसाद के नेतृत्व में मिले प्रतिनिधिमंडल को मुख्यमंत्री ने आश्वस्त किया कि छठी JPSC पर सभी विसंगतियों को दूर कर नए सिरे से विचार होगा। यह सब नए अधिवक्ता के नियुक्ति के बाद ही संभव हो पाएगा। JPSC के संदर्भ में विस्तृत चर्चा के दौरान सीएम ने कहा कि सातवें और आठवें JPSC का विज्ञापन जल्द आएगा। लगभग एक हज़ार पदों पर नियुक्तियां होंगी। वहीं स्थानीय एवं नियोजन नीति को पुनः सुधार या संशोधन की जरूरत है। प्रतिनिधिमंडल में उमेश प्रसाद, नवीन, प्रवीण, सुनील और सुमन समेत अन्य उपस्थित थे। तो ज्ञापन है जो कि मुख्यमंत्री, नए मुख्यमंत्री बने हैं हेमंत सोरेन, उनको क्योंकि बहुत, क्योंकि तेईस फरवरी सातवीं JPSC का है जो कि विज्ञापन भी आ गया है और ये सातवीं और आठवीं होगी, क्योंकि तो निश्चित रूप से एक हज़ार पदों पर है जो कि बहाली होने के आठ सौ पद वो पहले भी पेपर में आया था, लेकिन अब जो है एक हज़ार पदों की तो बड़ी खबर है। और जहाँ तक बात है कि क्या ये JPSC कब आएगी इसका विज्ञापन, तो निश्चित रूप से अगर कैलेंडर में बदलाव नहीं होता है तो है जो कि नेक्स्ट वीक तक है जो कि अगर विज्ञापन नहीं निकलता तो परीक्षा जो कि तेईस फरवरी को संभव नहीं होगी, या तो कैलेंडर चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो विज्ञापन है जो कि अगले सप्ताह तक निश्चित रूप से आ जानी चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि अगर कैलेंडर नहीं तो वैकेंसी है जो कि जल्द ही आपको आ जाएगी। और जहाँ तक बात है कि JPSC का छठी JPSC के बारे में इन्होंने कहा कि विसंगतियाँ जो भी है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जिस तरह से कोर्ट ने दिया था आदेश कि जो लोग दूसरे फेज में दूसरे रिजल्ट में पास थे संशोधित रिजल्ट में, उन्हीं लोगों का सिर्फ रिजल्ट दिया जाए, तो कहीं ना कहीं छठी JPSC है जो कि फंस गई है और बुरी तरह से, और, और जो कैलेंडर में दिया वो निश्चित रूप से फेल होने की संभावना है, क्योंकि रिजल्ट निकालने में के बाद काफ़ी बवाल होगा। तो निश्चित रूप से बीपीएससी है जो कि अभी क्योंकि नई सरकार बनी है तो विचार विमर्श के बाद ही है जो कि, और ये नए अधिवक्ता नियुक्त होने के बाद ही है जो कि संभव होगा। और जहाँ तक बात है पीटी का सिलेबस, तो आप लोग जानते हैं कि पीटी में है जो कि दो पेपर होते हैं, सौ सौ क्वेश्चन होते हैं और टोटल दो सौ क्वेश्चन चार सौ नंबर के रहते हैं, और चार सौ में है जो कि मेरिट बनती है। चार सौ में आप जितना अधिक से अधिक नंबर लाएंगे उतना है जो कि आपको, और दोनों में क्वालिफाइंग अलग-अलग है होगा। तो कितने कितने का होगा, कम से कम है जो कि आपको जनरल में है तो जो कैटेगरी चालीस प्रतिशत है तो लाना पड़ेगा। तो अगले बार कितनी कट ऑफ थी, तो लगभग है जो कि दो सौ छः कट ऑफ गई थी जनरल की।
तो निश्चित रूप से सौ है जो कि इसमें जीएस रहेंगे, उसमें भी आपको सिलेबस मैंने अगले वीडियो में भी बताया था, दस है जो कि झारखंड से रहेंगे। और जो दूसरा पेपर होगा उसमें सिर्फ और सिर्फ है जो कि झारखंड रहेगा, तो मतलब आपको 55 परसेंट है जो कि झारखंड रहेगा। तो बिना, और अगर उसकी तैयारी अभी से, क्योंकि वैकेंसी तो आएगी ही, समय के अनुसार आएगी, तो अभी से आप तैयारी कर सकते हैं। जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर होगी, क्योंकि जितना आप झारखंड पढ़ेंगे, आपकी अगर जीएस कमज़ोर है और झारखंड काफ़ी अच्छी होगी तो JPSC प्री निकालने में तो काफ़ी आसानी होगी। और जहाँ तक मेंस का सवाल है तो मेंस में भी कोई सब्जेक्ट चुनने का नहीं रहता है, उसमें भी आपको चार पेपर रहेंगे और एक हिंदी रहेगा। तो निश्चित रूप से आपको उसमें, और उसमें भी आपको सिलेबस दिया हुआ है कि आपको हिस्ट्री भूगोल एक साथ रहेगा, आपको सिविक्स और लोक प्रशासन एक साथ है, उसी तरह है जो कि आपको साइंस एक पेपर है। तो इस तरह से उसमें सिलेबस है मेंस में। और उसके बाद और मेंस छठी JPSC मेंस का है जो कि कॉपियाँ की जांच चल रही है, कोर्ट के निर्णय से ये भी प्रभावित है, तो निश्चित रूप से थोड़ी डिले होगी। और अच्छी खबर यह है कि एक हज़ार से अधिक पद, क्योंकि काफ़ी समय हो गया है और लगभग जो कि तेरह में ही विज्ञापन निकली थी, प्रक्रिया करते करते है जो कि अभी तक है जो कि, और उसके चलते जो कि सरकार को JPSC और अन्य जिस तरह वैकेंसियाँ नहीं निकाली और जिस तरह सुस्ती रही, खासकर सरकारी नौकरी और प्राइवेट में तो बिल्कुल नगण्य रही, तो हेमंत सर ये रघुवर सरकार को जाना पड़ा। और नई सरकार से काफ़ी लोगों की उम्मीदें हैं और उम्मीद है कि हेमंत सरकार है जो कि, क्योंकि इन्होंने काफ़ी मुद्दा है जो कि JPSC छठी JPSC का उठाया था और निश्चित रूप से ये ध्यान देंगे और एक प्रक्रिया के तहत जो कि बहाली, क्योंकि इन पर अगर विश्वास नहीं, अगर ये भी मुख्यमंत्री विश्वास नहीं दिला पाते हैं या नहीं इस तरह नहीं करेंगे तो निश्चित रूप से काफ़ी परेशानी होने वाली है युवाओं के। अगर करते हैं तो निश्चित रूप से अच्छी खबर होगी। तो उम्मीद करता हूं कि जल्द ही है जो कि आपको अगर अच्छी रहा तो अगले सप्ताह तक विज्ञापन 7वीं और 8वीं का आ जाएगा और एक हज़ार से अधिक पदों पर है जो कि बहाली होने की उम्मीद है। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद।